Hello everyone, welcome back to the channel of Sarang Gujaratis commerce academy. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, अभी तक मैंने आपके 11th accounts के लगभग 77 वीडियोस अपलोड किए हैं और जो भी मेरा वीडियो नंबर 77 था दोस्तों, तो वो वीडियो में मैंने आपके TEXTBOOK का जो पेज नंबर 97 एंड 98 है उसके ऊपर का इलस्ट्रेशन नंबर 6 और उसके साथ साथ इलस्ट्रेशन नंबर 7, ये दोनों चीजें वहां पे मैंने आपको बता दिया था। तो उसमें हमने ये देखा कि जब भी उन्होंने हमको परचेस रिटर्न बुक या सेल्स रिटर्न बुक नाम के सब्सिडरी बुक दिए होंगे तो उसके मदद से हमको ledger account को किस तरीके से प्रिपेयर करना होता है, ठीक है। सो, आज का जो भी मेरा वीडियो नंबर 78 होगा दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में यहाँ पे मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाने वाला हूँ जिसका नाम है दोस्तों यहाँ पे balancing of ledger account. क्या नाम है बोलो? Balancing of ledger account. अभी देखो गाइस, अगर आप यहाँ पे देख सकते हो तो आपको जो भी आपका TEXTBOOK का पेज नंबर 98 है ना, तो ये पेज पे यहाँ पे उन्होंने हमको एक balancing of ledger account का एक थ्योरेटिकल यहाँ पे चीज दी है, बराबर। तो अपन क्या करेंगे, ये जो भी थ्योरेटिकल चीज है ना, इसको मैं यहाँ पे सीधा सीधा इग्नोर कर दूंगा और ये सारी की सारी जो चीजें है ना, मैं आपको थ्योरेटिकली पढ़ाने से अच्छा जब भी अपन प्रैक्टिकल प्रॉब्लम पे चले जाएंगे तो वो टाइम पे मैं आपको ये हर एक चीजें वहां पे बता दूंगा, ठीक है। सो देखो गाइस, अभी यहाँ पे पूरा ध्यान देना। तो देखो यहाँ पे उन्होंने balancing of ledger account दिया हुआ है, बराबर। अभी इतना याद रखना कि आपको ये तो पता है कि जब भी अपन कोई भी आइटम का अकाउंटिंग करते हैं तो वो टाइम पे वो जो भी आइटम है, एक तो वो आपका पर्सनल अकाउंट हो सकता है, या वो आपका रियल अकाउंट हो सकता है, या वो आपका नॉमिनल अकाउंट हो सकता है। इतना याद रहेगा पक्का। तो अभी अपन क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे जब भी हमको पर्सनल अकाउंट का बैलेंसिंग करना होगा या जब भी हमको पर्सनल अकाउंट का LEDGER क्लोज करना होगा तो वो टाइम पे एग्जैक्टली हमको क्या करना पड़ेगा, ठीक है, ये अभी अपन देखने वाले। अभी देखो गाइस क्या होता है, बात समझ लो। आप कोई भी अकाउंट अगर देखोगे ना तो हर एक जो भी आपका अकाउंट होता है या हर एक जो भी आपका LEDGER होता है, वो LEDGER के आपको भी पता है कि कितने साइड्स होते हैं, बोलो दो साइड्स होते हैं, राइट। तो जो लेफ्ट साइड वाला साइड होता है उसको अपन बोलते हैं DEBIT BALANCE या डेबिट साइड, और राइट वाला जो साइड होता है उसको अपन बोलते हैं क्रेडिट साइड, ठीक है। अभी अपन पहले साइड की बात कर लेते हैं, फिर अपन बैलेंस की बात कर लेंगे। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बोला, जो लेफ्ट वाला होता है उसको डेबिट साइड बोलूंगा, जो राइट वाला होता है उसको क्रेडिट साइड बोलूंगा। इतना आपको समझ गया। अभी ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों, जब भी ना जब भी हमारे डेबिट साइड में हमने जितने भी आइटम्स लिखे हैं, राइट, उसका फिगर अपन यहाँ पे लिखेंगे। जैसे आपको LEDGER का फॉर्मेट तो याद है ना, क्या फॉर्मेट है बताओ, डेट, यहाँ पे है पर्टिकुलर्स, फिर है जर्नल फोलियो और फिर है अमाउंट, बराबर है ना। उसी प्रकार से क्रेडिट में भी आप चार कॉलम बनाओगे।
तो देखो जब भी आप डेबिट साइड का वहां पे आप आइटम लिखोगे और डेबिट साइड का मान लो आपने टोटल ले लिया, तो डेबिट साइड का आपका टोटल आया फॉर एग्जांपल मान लो वन लाख, डेबिट साइड का टोटल कितना आया बोलो वन लाख आया। और आपने उसी प्रकार से क्रेडिट साइड में भी यहाँ पे कुछ ना कुछ अमाउंट लिखे हैं, और मान लो आपका क्रेडिट साइड का जो भी अमाउंट है ना उसका आपका टोटल आया मान लो फॉर एग्जाम्पल एटी थाउजेंड है ना। तो मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे लेफ्ट साइड का टोटल है एक लाख, राइट साइड में है एटी थाउजेंड, लेकिन यहाँ पे दोनों साइड मेरा मैच हो रहा है क्या बताओ, इक्वल है क्या नहीं है, है ना। तो मुझे क्या करना पड़ता है दोस्तों, यहाँ पे ना जितना जो साइड बड़ा है ना, जैसे ये केस में कौन सा है अपना डेबिट साइड का जो टोटल है वो बड़ा है, तो यही टोटल मैं क्या करूंगा क्रेडिट साइड में लिख दूंगा। यही टोटल मैं क्या करूंगा बताओ, क्रेडिट साइड में लिख दूंगा, समझा। तो यहाँ पे क्रेडिट साइड में भी कितना टोटल आएगा बोलो, फिर एक लाख आएगा, समझ रहे हो क्या। अभी मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे राइट साइड मतलब क्रेडिट साइड में एग्जैक्टली पहले से टोटल कितना था या पहले से उनका जो अमाउंट है वो कितना था, सब मिला के एटी थाउजेंड था, लेकिन डेबिट साइड का टोटल एक लाख होने की वजह से मुझे क्रेडिट साइड में भी यहाँ पे टोटल कितना लिखना पड़ा, एक लाख लिखना पड़ा, समझा। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा दोस्तों, यहाँ पे अस्सी हजार और एक लाख मैच करने के लिए मैं यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड का एक फिगर लिखूंगा और यहाँ पे मैं लिखूंगा बाय बैलेंस कैरिड डाउन। मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा बोलो, बाय बैलेंस कैरिड डाउन, ठीक है। तो ये जो भी मेरा कॉन्सेप्ट है ना ऊपर ऊपर, ये कॉन्सेप्ट को मैं वहां पे बोलता हूं balancing of ledger. ये कॉन्सेप्ट को मैं क्या बोलता हूं बताओ, balancing of ledger बोलता हूं। अभी आपको ऐसा लगेगा कि सर हमेशा फिर आपका लेफ्ट साइड ही बड़ा होगा क्या, राइट साइड हमेशा छोटा होगा क्या, तो नहीं। कभी कभी क्या हो सकता है, जैसे ये केस में मैंने आपको जो एग्जांपल दिया यहाँ पे लेफ्ट साइड मतलब डेबिट साइड बड़ा था, और कभी कभी इसका उल्टा भी हो सकता है। मतलब क्या हो सकता है, मान लो फॉर एग्जांपल ये आपका एक आधा पर्सनल अकाउंट है, ठीक है, और मान लो आपने क्रेडिट साइड में जो भी अमाउंट लिखा ना, इसका अमाउंट है मान लो फॉर एग्जांपल वन लाख, इसका टोटल कितना है बोलो, मान लो फॉर एग्जांपल वन लाख है। और मान लो डेबिट साइड में आपने जो भी यहाँ पे अमाउंट लिखा है ना, left side debit right side credit, बराबर। तो डेबिट साइड में आपने जो भी अमाउंट लिखा है ना, मान लो ये आपका है एटी थाउजेंड, बराबर ना। अभी आप मुझे एक बात बताओ, कौन से साइड का टोटल बड़ा है, राइट साइड का टोटल बड़ा है, बराबर। तो जो भी मेरा टोटल जो साइड का बड़ा है ना, वही टोटल मुझे अपोजिट साइड में लिखना पड़ता है, ये समझा। तो यहाँ पे राइट साइड का टोटल बड़ा है, इसलिए मैं क्या करूंगा, वही टोटल को लेफ्ट साइड में लिख दूंगा, बराबर। तो यहाँ पे मैंने एक लाख रुपए लिख दिया, लेकिन एक्चुअल में लेफ्ट साइड में बैलेंस कितना है मेरा, एटी थाउजेंड का ही टोटल है ना। यहाँ पे जो मेरा टोटल है वो एटी थाउजेंड का ही है ना। तो मैं क्या करूंगा, ये वन लाख में से ही एटी थाउजेंड माइनस करूंगा और यहाँ पे जो भी मेरा ट्वेंटी थाउजेंड आएगा ना, इसको मैं बोलूंगा टू बैलेंस कैरिड डाउन। इसको मैं क्या बोलूंगा, टू बैलेंस। इतना समझ लो my dear कि जब भी आप ये जो टोटल करके बैलेंसिंग, देखो ये जो है ना, इसको अपन बोलते हैं बैलेंसिंग फिगर। ये इसको अपन क्या बोलते हैं बताओ, बैलेंसिंग फिगर बोलते हैं, समझा ना? या ऊपर भी जो भी मैंने आपको यहाँ पे बोला था ना, ये सिचुएशन में भी ये भी मेरा क्या रहेगा बताओ जल्दी से, ये भी मेरा बैलेंसिंग फिगर ही रहेगा। आप समझ रहे हो मेरी बात? तो इतना याद रखना my dear कि वहां पे हमको हमेशा क्या लिखना पड़ता है बोलो, बैलेंसिंग फिगर लिखना पड़ता है, क्योंकि हमको वहां पे जो देखो इतना हमेशा याद रखना कि ये जो भी है ना इसको अपन ledger account बोलते हैं, बराबर। तो ledger का जितना भी टोटल, जो बड़ा टोटल होगा वही टोटल दूसरे साइड में आना चाहिए। और जब भी आप ऐसा इक्वल लिखोगे ना तो ऊपर वहां पे आप एक लाइन ड्रॉ करोगे और नीचे वहां पे आप दो लाइन ड्रॉ करोगे। ऊपर कितना लाइन, एक लाइन, नीचे कितना लाइन, दो लाइन, बराबर। यहाँ पे ऊपर एक लाइन और नीचे दो लाइन, समझा? तो इसको अपन बोलते हैं हमारा ledger account को हमने क्या किया बोले यहाँ पे बैलेंस किया। ledger account को हमने क्या किया बोलो, बैलेंस किया, या आप इसको ये भी बोल सकते हैं हमने क्या किया उसको टैली किया। टैली समझता ना आपको, मतलब जब दोनों साइड का टोटल एक जैसा होगा तो उसको अपन बैलेंस या टैली बोलते हैं, ठीक है। और हमेशा याद रखो अगर आप ledger account का जो फिगर है अगर आप यहाँ पे लिख रहे हो, राइट साइड में लिख रहे हो, तो उसका शुरुआत हमेशा बाय ए वर्ड से होगा और लेफ्ट का शुरुआत हमेशा टू ए वर्ड से होगा। इतना समझा। अभी आपके मन में ऐसा आएगा कि सर यहाँ पे सीडी मतलब क्या, तो सीडी का मतलब होता है दोस्तों कैरिड डाउन। सीडी का मतलब क्या होता है बोलो, कैरिड डाउन होता है। इसका मतलब क्या समझ लो। देखो दोस्तों जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लो यहाँ पे मैंने एक्स वाई जेड लिमिटेड नाम का एक अकाउंट ओपन किया था, बराबर। और यहाँ पे मेरा एक्स वाई जेड लिमिटेड का राइट साइड का टोटल 1 लाख था, लेफ्ट साइड का टोटल 80,000 था। और इसी रीजन की वजह से मैंने यहाँ पे डेबिट साइड में 20,000 बैलेंसिंग फिगर लिख दिया, बराबर। तो मुझे एक बात बताओ, ये जो मैंने यहाँ पे सिचुएशन अभी आपके साथ डिस्कस किया, ये साइड में मेरा क्रेडिट साइड बड़ा था ना, इसलिए तो मैंने डेबिट साइड में बैलेंस लिखा। देखो ना ये साइड बड़ा है इसलिए तो मुझे बैलेंस यहाँ पे लिखना पड़ रहा है ना। तो यहाँ पे कौन सा साइड बड़ा था बोलो, क्रेडिट साइड बड़ा था। कौन सा साइड बड़ा था बोले यहाँ पे, क्रेडिट साइड मेरा डेबिट साइड से क्या था बोले जल्दी से, बहुत बड़ा था, समझा क्या? तो हमेशा याद रखना my dear कि जब भी आपका क्रेडिट साइड ये डेबिट साइड से बड़ा होता है उसको हम बोलते हैं क्रेडिट बैलेंस। उसको हम क्या बोलते हैं बताओ जल्दी से मुझे, क्रेडिट बैलेंस बोलते हैं। और जब भी मेरा डेबिट साइड, जब भी मेरा कौन साइड बोलो, डेबिट साइड अगर मेरे क्रेडिट साइड से अगर बड़ा होगा तो उसको मैं बोलता हूं मेरा कौन सा बैलेंस है बोलो, डेबिट बैलेंस है। मेरा कौन सा बैलेंस है बताओ जल्दी से, डेबिट बैलेंस है, याद रहेगा पक्का। अगर मेरा क्रेडिट साइड बड़ा है तो मैं वहां पे क्रेडिट बैलेंस बोलूंगा, अगर डेबिट साइड बड़ा है तो डेबिट बैलेंस बोलूंगा, बराबर। अभी आप लोग मुझे एक बात बताओ, आप लोग मुझे एक बात बताओ, ठीक है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में यहाँ पे ये जो एग्जांपल आपको मैंने बताया था, बराबर, तो ये सिचुएशन में यहाँ पे हमारा कौन सा साइड बड़ा था बताओ मुझे जल्दी से आप कमेंट में बताओ। तो ये केस में दोस्तों मेरा जो लेफ्ट वाला था ना डेबिट साइड, ये मेरा बड़ा था, बराबर, और यहाँ का तो टोटल 80,000 ही था, इसलिए मैंने यहाँ पे 20,000 का बैलेंसिंग फिगर लिख दिया। आप समझ रहे हो ना मेरी बात को? तो इतना याद रखना दोस्तों कि ये जो सिचुएशन था, ये सिचुएशन में मेरा जो डेबिट साइड है ना, मेरा डेबिट साइड ये मेरे क्रेडिट साइड से क्या था बोलो, बहुत ज्यादा बड़ा था। समझ रहे हो आप मेरी बात? इसलिए मैं जब भी डेबिट साइड बड़ा रहेगा तो मैं इसको कौन सा बैलेंस बोलूंगा, मैंने आपको बोला DEBIT BALANCE, बराबर। तो हमेशा याद रखना जब भी मेरा DEBIT BALANCE होगा तो DEBIT BALANCE के केस में जो मेरा बैलेंसिंग फिगर रहेगा वो हमेशा मेरा क्रेडिट साइड में आएगा। कहां पे आएगा बोलो? क्रेडिट साइड में, समझा ना। ऑब्वियसली यार जब मेरा लेफ्ट साइड बड़ा है तो जो बैलेंसिंग फिगर है वो मुझे कहां पे लिखना पड़ेगा बोलो, यहाँ पे राइट साइड में, मतलब क्रेडिट साइड में लिखना पड़ेगा, समझा। तो वहां पे आप प्लीज आपके नोटबुक में दो पॉइंट्स ये लिख के लो। क्या लिख के लोगे बोलो जल्दी। सबसे पहले जब मेरा डेबिट साइड का टोटल, प्लीज वहां पे आप लिख के लो, जब मेरा डेबिट साइड का टोटल ये क्रेडिट साइड से अगर बड़ा होता है तो वो सिचुएशन में मैं इसको बोलता हूं ये मेरा DEBIT BALANCE है। कौन सा बैलेंस है बोलो? ये मेरा DEBIT BALANCE है। और जब भी मेरा DEBIT BALANCE होता है तो हमेशा याद रखना मेरा जो भी बैलेंसिंग फिगर होता है, मेरा जो भी बैलेंसिंग फिगर होता है मतलब कौन सा, आपका बैलेंस कैरी डाउन वाला, समझा, ये हमेशा आता है मेरे क्रेडिट साइड में। हमेशा कहां पे लिखूंगा बताओ, मैं क्रेडिट साइड में लिखूंगा, इतना समझा। और सेकंड वहां पे और एक पॉइंट लिख के रखो आप कि जब भी मेरा क्रेडिट साइड का टोटल अगर मेरे डेबिट साइड से बड़ा होगा, अगर मेरे डेबिट साइड से बड़ा होगा तो उसको मैं बोलूंगा CREDIT BALANCE। उसको मैं कौन सा बैलेंस बोलूंगा बताओ जल्दी से, CREDIT BALANCE बोलूंगा। और इसका जो भी मेरा बैलेंसिंग फिगर होगा, इसका जो भी मेरा बैलेंसिंग फिगर होगा यह हमेशा मैं कहां पे लिखूंगा बोलो, जैसे कौन सा balancing figure, balance carry down वाला, बराबर। ये हमेशा मैं कहां पे लिखूंगा, डेबिट साइड में लिखूंगा। हमेशा कहां पे लिखूंगा मैं, डेबिट साइड में लिखूंगा, बराबर। और तुम मुझे एक और एक बात बोल दो कि जब भी मैं कोई भी बैलेंसिंग फिगर को अगर डेबिट साइड में लिखता हूं तो उसका जो स्टार्टिंग है, उसका जो शुरुआत है, बराबर, वो हमेशा किससे होगा बोलो, टू बैलेंस कैरी डाउन से होगा। और जब भी मैं क्रेडिट साइड में बैलेंसिंग फिगर लिखूंगा तो इसका शुरुआत हमेशा बाय बैलेंस कैरी डाउन से होगा, ठीक है। ये एक्चुअली ये याद रखने जैसा है, रट्टा मारने जैसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, लेकिन आपके लिए थोड़ा सा नया है ना, तो स्टार्टिंग में अपन थोड़ा सा मैकेनिकली जाएंगे और जैसे जैसे मैंने आपको बोला ना कि अपन जब पूरे बड़े वाले क्वेश्चंस करेंगे तो वो टाइम पे इसका जो डिटेल लॉजिक है मैं आपको हर एक चीज वहां पे एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। सो देखो गाइस, मैं वापस बोल रहा हूँ, BALANCING OF LEDGER का मतलब क्या, देखो मैंने आपको यहाँ पे बोला था ना कि मैं आपको जो भी डिस्कशन करूंगा प्रॉब्लम के साथ करूंगा, तो इतना याद रखना BALANCING OF LEDGER का मतलब कि हमको जो भी LEDGER है उसका जो भी साइड बड़ा होगा, अगर क्रेडिट साइड बड़ा होगा तो वही टोटल मुझे डेबिट में लिखना है और डेबिट में मुझे बैलेंसिंग फिगर लिख देना है, एंड वाइस वर्सा। तो ये जो भी चीज है ना दोस्तों, इसको अपन बोलते हैं BALANCING OF LEDGER ACCOUNT, ठीक है। तो यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के ACCOUNTS होते हैं, जैसे personal account, real account, nominal account, right. तो ऐसे हर एक अकाउंट के केस में हमको बैलेंसिंग कैसे करना है ये अपन नेक्स्ट वीडियो के वहां पे देख लेंगे, ठीक है।
तो गाइज आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छे लगे तो क्या करने का, लाइक करने का, चैनल पे नए रहेंगे तो सब्सक्राइब करने का, और आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं सबको शेयर कर देगा, ठीक है। और मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे टेलीग्राम का लिंक भी दिया है, तो उस पर आप ज्वाइन हो जाना, ठीक है। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।